सब्सक्राइब किजिए मिस्टर गीप की यूटुब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लैटेस टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स मैं नम इस गानेशन और वाशिंग मैं यूटुब चैनल मिस्टर गीप तो शाओमी का जो मी एवन स्मार्टफोन है वो इंडिया में बहुत ही अच्छा हिट रहा और अभी उसका सक्सेसर यहने मी एटू जल्द ही चैनल में लॉंच होने वाला है 25 अप्रिल को तो आज हम इस वीडियो में उसे की बार में बात करेंगे तो सबसे पहले में बता दू कि यह जो चैनल में लॉंच होने रा वर्जन है वो यमाई 6S है और यही स्मूपफोन इंडिया में शाओमी का मी एटू नाम से लॉंच होगा और पिछले साल भी जो मी एवन आया था वह वहां पर यमाई 5X नाम से लॉंच हो आता तो शाओमी यही करता है यमाई 5X था वो यमाई 5X पर बेस्ट था और यमाई 5X यह प्यूर स्टॉक अंडॉड पर बेस्ट था और यह भी जो यमाई 8 हो आएगा वही स्टॉक अंडॉड पर ही बेस्ट होगा और चैना में जो जाएगा वह यमाई 5X पर बेस्ट होगा तो कंक्लूजन में आपको बता दूँ कि इस फोन का जो वर्जन चाइना में जाएगा वो यह माई यूआई पस बेस्ट होगा और इंडिया में जो आएगा वो स्टॉक अंडॉड होगा तो चलिए इस फोन के स्वेसिफिकेशन की बारे में बात करते हैं तो हमको इसमें मिलेगा 18-9 का डिस्प्ले और बैक कैमेरा डियोल 2,900 एमेज की बैटरी मिलेगी यानि मी एवन में जो 3,000 एमेज की बैटरी थी उससे थोड़ी रेडिस करके 2,900 एमेज की हमको मिल जाएंगी यह ऐसा है क्योंकि कमपनी इसको अब तक का शौमी का सबसे स्लीम फोन बना चाहती है और हो सके उतना उसके बैक के डिजैन पर य यानि दिखने में यह बहुत लाइट वेड और स्टाइलिश उनको चाहिए इसलिए वो बैटरी उसमें कम कर रहे हैं तो इसलिए वन 2,900 एमेज की बैटरी दिए है और उसके साथ अगर यह क्वालोकम क्विकचार 3.0 के चारजर प्रोइड करते हैं फोन के साथ तो बहुत ह इसमें अलगा से अची बात होगी और बाकी स्वैसिगेशन के बात करें तो इसमें हमको अनलज मिलेका लेकिन मुझे क्वेह तो नहीं लगता कि इसमें मीजें करेंगी क्यूंकि LiftyS 익inky अगर यूज करते है शौमी तो फोन का बिजिट 15,000 ते बड़कर गर 17,000 तक जा सकता ह तो मुझे लगता है कि कंपनी इसमें Snapdragon 636 का चिपसेट जो कि Redmi Note 5 Pro में यूज किया था वही वो यूज करेंगी तो देखते हैं April 25 को चैना में जो YM6S launch होता है वो कैसा होता है उसकी specification क्या होती है वह कुछी दिनों बाद जब यह चैना में launch होगा उसके कुछी दिनों बाद इंडिया में भी यह Mi A2 नाम से जल्दी आ जाएगा So हमें वेट करना होगा 25th April को और देखना होगा कि यह phone कैसा आता है So friends, that's it for this video. If you like this video, hit that like button and share it with your friends. Till now, goodbye!